दोस्तों, आज के वीडियो में हम Patanjali के divya amla churna के बारे में बात करेंगे। मार्केट में डाबर और वैद्यनाथ कंपनी के भी ये प्रोडक्ट आपको आसानी से मिल जाएंगे, आप इनको भी ले सकते हैं। दोस्तों, Patanjali के divya amla churna की 100 ग्राम की प्लास्टिक की डब्बी Patanjali के स्टोर या फिर ऑनलाइन अन्यथा किसी आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाती है। इसके अंदर 100% अम्ल की पाउडर फॉर्म में मिलता है। इसमें किसी भी तरह का कोई भी केमिकल ऐड नहीं किया जाता है। आइए जानते हैं amalkichurna के मुख्य फायदे। amalkichurna पाचन तंत्र के लिए बेहद अच्छा माना जाता है। amalkichurna अपच या इंडाइजेशन की शिकायत को दूर करता है एवं कब्ज या कॉन्स्टिपेशन को भी ठीक करने में मदद करता है। amalkichurna फाइबर रिच होता है। ये पाचन को स्मूथ बनाकर पेट की बहुत सारी दिक्कतों को दूर करता है। ये मल को नरम बनाने में मदद करता है। amalkichurna एनोरेक्सिया या भूख ना लगना जैसी शिकायत को भी दूर करने में मदद करता है। amalkichurna vitaminC का प्रमुख सोर्स होता है। ये मसूड़ों के लिए भी अच्छा माना जाता है। amalkichurna शरीर में बनने वाले फ्री रेडिकल को कम करने में मदद करता है एवं शरीर को जीर्णता से भी बचाता है। ये त्वचा में चमक और निखार लाने में मदद करता है। amla churan हेयर, स्किन एवं आई साइट के लिए भी बहुत अच्छा माना जाता है। ये बालों को पोषण देकर उनकी रूट को मजबूत बनाता है एवं बालों को सफ़ेद होने से भी बचाता है। amla churna शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली को भी मजबूत बनाने में मदद करता है। ये सामान्य सर्दी जुकाम, अस्थमा, शरीर में खून की कमी आदि सब तरह की दिक्कतों को भी ठीक करने में मदद करता है। ये डायबिटीज और हाई ब्लड प्रेशर के लिए भी अच्छा माना जाता है। Patanjali के divya amla churna को सुबह खाली पेट 2 से लेकर 5 ग्राम तक शहद के साथ सेवन करना चाहिए। इसको दिन में 2 बार तक काम में ले सकते हैं। इसके प्रयोग से वैसे तो कोई खास मेजर साइड इफेक्ट नहीं होते हैं, लेकिन फिर भी इसको 2.5 मंथ से ज़्यादा लगातार यूज में नहीं लेना चाहिए। इसके प्रयोग से एसिडिटी की दिक्कत हो सकती है। तो दोस्तों, ये सब जानकारी थी Patanjali के divya amla churna के बारे में। मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। आप देख रहे थे theayushgyan यूट्यूब चैनल। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दे इजाज़त। जय हिंद, वंदे मातरम।